क्या भारत ने वाकई में न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी में ऐसा करिश्मा कर दिखाया है जो अब तक किसी और देश ने नहीं किया? जानिए इस चौंकाने वाली सफलता की पूरी कहानी। नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। आज हम आपको भारत की उस सफलता के बारे में बताने जा रहे हैं जिसने दुनिया को चौंका दिया है। तो बात यह है कि भारत की दिग्गज कंस्ट्रक्शन एंड मैनुफैक्चरिंग कंपनी L&T यानी Larsen and Toubro ने 700 मेगावाट के स्टीम जेनरेटर को सफलतापूर्वक देश में ही विकसित कर लिया है। ये वही स्टीम जेनरेटर है जिनका उपयोग न्यूक्लियर पावर प्लांट में फ्यूल बनाने के लिए होता है। कमाल की बात यह है कि भारतीय वैज्ञानिकों ने यह सफलता निर्धारित समय से 12 महीने पहले ही हासिल कर ली है। यह वास्तव में एक बड़ी उपलब्धि है और भारत की सेल्फ डिपेंडेंसी को और भी मजबूत बनाती है। अब तक भारत को न्यूक्लियर पावर प्लांट्स के लिए फ्यूल की आपूर्ति के लिए दूसरे देशों पर निर्भर रहना पड़ता था। इस वजह से फ्यूल की आपूर्ति में देरी और ज्यादा लागत का सामना करना पड़ता था। L&T की इस सफलता के पीछे कई सालों की मेहनत है। उन्होंने स्टीम जेनरेटर की टेक्नोलॉजी को खुद से विकसित करने में अपनी पूरी ताकत झोंक दी और आखिरकार यह सफलता हासिल की। स्टीम जेनरेटर Nuclear Reactor के कोर में उत्पन्न गर्मी का उपयोग करके पानी को भाप में परिवर्तित करते हैं। यह nuclear power corporation of India limited के लिए सबसे महत्वपूर्ण कंपोनेंट है। इस सफलता के बाद भारत अब न्यूक्लियर पावर प्लांट्स के फ्यूल को खुद बना सकेगा और दूसरे देशों पर निर्भर नहीं रहेगा। इससे फॉरेन इन्वेस्टमेंट भी बचेगा और भारत की प्रोडक्शन क्षमता भी बढ़ेगी। इस टेक्नोलॉजी को विकसित करने के बाद भारत उन गिने चुने देशों में शामिल हो गया है जिनके पास न्यूक्लियर पावर प्लांट्स के फ्यूल बनाने की टेक्नोलॉजी है। यह भारत की नई ताकत का प्रतीक है और इससे दूसरे देशों को भी भारत की क्षमता का अंदाजा हो रहा है। L&T ने एक्स, पूर्व में ट्विटर, पर इस सफलता की जानकारी देते हुए बताया कि उनकी हैवी इंजीनियरिंग शाखा ने 10 बाई 700 मेगावाट के स्टीम जेनरेटर को सफलतापूर्वक विकसित कर लिया है। भारत में न्यूक्लियर पावर प्लांट्स के संचालन के लिए विशेष प्रकार के फ्यूल की आवश्यकता होती है। अभी तक भारत के पास इस फ्यूल को बनाने की टेक्नोलॉजी नहीं थी, जिसके कारण हमें फ्यूल आपूर्ति के लिए दूसरे देशों पर निर्भर रहना पड़ता था। इससे न केवल फ्यूल की आपूर्ति में देरी होती थी बल्कि हमें इसके लिए उच्च लागत भी चुकानी पड़ती थी। L&T कई सालों से इस टेक्नोलॉजी पर काम कर रही थी ताकि भारत को न्यूक्लियर पावर प्लांट्स के लिए फ्यूल बनाने में आत्मनिर्भर बनाया जा सके। उनकी मेहनत अब रंग लाई है और उन्होंने 700 मेगावाट के स्टीम जेनरेटर को सफलतापूर्वक विकसित कर लिया है।
यह स्टीम जेनरेटर Nuclear Reactor के कोर में उत्पन्न गर्मी का उपयोग करके पानी को भाप में परिवर्तित करता है। भारतीय वैज्ञानिकों ने यह स्टीम जेनरेटर निर्धारित समय से 12 महीने पहले ही विकसित कर लिया है। यह L&T की हैवी इंजीनियरिंग का एक और नमूना है। पिछले साल National Power Corporation of India ने न्यूक्लियर पावर प्रोग्राम के तहत L&T को 700 मेगावाट के न्यूक्लियर वाटर रिएक्टर बनाने का कॉन्ट्रैक्ट सौंपा था। L&T ने एक साल पहले ही न्यूक्लियर वाटर रिएक्टर को सफलतापूर्वक विकसित करके National Power Corporation of India को डिलीवर किया था। इसके बाद L&T को स्टीम जेनरेटर बनाने का कॉन्ट्रैक्ट भी सौंपा गया था। इस सफलता के बाद भारत अब Nuclear Power Plants के फ्यूल को खुद बना सकेगा और दूसरे देशों पर निर्भर नहीं रहेगा। इससे फॉरेन इन्वेस्टमेंट भी बचेगा और भारत की प्रोडक्शन क्षमता भी बढ़ेगी। इस टेक्नोलॉजी को विकसित करने के बाद भारत उन गिने-चुने देशों में शामिल हो गया है जिनके पास Nuclear Power Plants के फ्यूल बनाने की टेक्नोलॉजी है। यह भारत की नई ताकत का प्रतीक है और इससे दूसरे देशों को भी भारत की क्षमता का अंदाजा हो रहा है। L&T ने एक्स, पूर्व में ट्विटर, पर इस सफलता की जानकारी देते हुए बताया कि उनकी हैवी इंजीनियरिंग शाखा ने 10 बाई 700 मेगावाट के स्टीम जेनरेटर को सफलतापूर्वक विकसित कर लिया है। तो दोस्तों, यह थी भारत की न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी में एक बड़ी सफलता की कहानी। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में जय हिंद जय भारत जरूर लिखें। धन्यवाद।